हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता है दोस्तों कि 4 और 5 दिसंबर 2021 को VDO Vpdo सहित स्नातक स्तर के आठ सौ चौरानवे पदों का एग्जाम पेपर तीन शिफ्टों में होना है, जिसके लिए आप काफ़ी समय से इंतज़ार भी कर रहे थे तथा उत्तराखंड के इतिहास की सबसे बड़ी भर्ती ये रहने वाली है, क्योंकि इसमें करीबन करीब दो लाख उन्नीस हज़ार युवाओं ने आवेदन किया है और सभी इस गवर्नमेंट जॉब के लिए तैयारी भी कर रहे हैं और आप में से भी कई सारे लोग इसकी तैयारी कर रहे हैं। तो अभी आपका अंतिम समय दोस्तों चल रहा है, लगभग लगभग दस दिनों का समय आप लोगों के पास में बचा हुआ है। इन दस दिनों में आपको सबसे पहले जो भी चीज़ें आप पढ़ रहे हैं या जो भी आपने एक या दो साल में जब से आप तैयारी कर रहे हैं पढ़ी हुई है, उन्हें अच्छे से रिवाइज करना है और साथ ही साथ सभी सब्जेक्ट्स को आपको रिवाइज करना है। उत्तराखंड और हिंदी में आपका विशेष फोकस होना चाहिए क्योंकि साठ ही नंबर का पोर्शन आपका यहाँ से कवर अप होता है। इसी के साथ में जीएस में हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और जो कंप्यूटर या करंट अफेयर्स वाला सेक्शन है और जो रीजनिंग वाला सेक्शन है उसे भी आपको अच्छी तरीके से रिवाइज करते हुए चलना है। और आप लोग पहले से तैयारी कर रहे होंगे तो आपने नोट्स बनाए होंगे। सबसे पहले आपको अपने नोट्स रिवाइज करने हैं। साथ में दोस्तों हमारे उत्तराखंड के चैनल से आप उत्तराखंड की postmortem classes, marathon classes, revision classes और अजय रावत जी की ये सीरीज चल रही है, इसको देख के जरूर चले जाएं। यहाँ से भी आपको एग्जाम में डायरेक्टली बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी उत्तराखंड के लिए। हिंदी की भी हमारी पोस्टमार्टम क्लासेज है, आप वो पढ़ लीजिए। साथ में दोस्तों उत्तराखंड के लिए आप परीक्षावाणी और अजय रावत अगर पढ़ सकते हैं तो पढ़ के जाइए एग्जाम से पहले। हिंदी के लिए भी आप लूसेंट की किताब एटलीस्ट और जो मैंने पोस्टमार्टम क्लासेज बनाई हुई है उसमें पत्र लेखन और जो मैंने आपको व्यक्तित्व या जो टॉपिक वाइज जो टॉपिक दिए गए हैं आपका सिलेबस में गद्य पद्य वाले वो भी कराए हुए हैं, तो आप उसको भी करके जरूर जाएं। रीजनिंग में आपको बताया दोस्तों आपके लिमिटेड टॉपिक आने हैं, जिनकी मैथ्स अच्छी होगी या जो मैथ बैकग्राउंड से रहेंगे वो रीजनिंग में अच्छा खासा स्कोर आसानी से कर सकते हैं। बाकी जीएस के लिए जो भी आपके नोट्स हैं और साथ में लूसेंट की जो ऑब्जेक्टिव वाली बुक है या थ्योरी वाली बुक जो भी आपके पास में है उसको आप रिविजन करके चले जाइए और डेली का अपना एक टारगेट बनाइए, दस दिन में आप अच्छा खासा रिविजन करके जा सकते हैं। बहुत कम समय बचा हुआ है, सभी लोग अच्छी तैयारी भी कर रहे होंगे, सभी को ऑल द बेस्ट दोस्तों। और हाँ, एक चीज़ और कहना चाहूँगा दोस्तों, आप प्रैक्टिस सेट्स जरूर अटैम्प्ट करके जाइए। तो बहुत सारे लोगों के कमेंट्स भी मुझे आ रहे थे कि सर प्रैक्टिस टेस्ट कहाँ लगा सकते हैं, फ्री वाले प्रैक्टिस सेट एप्लीकेशन में मिल नहीं रहे हैं, कुछ लोग पेड वाले प्रैक्टिस टेस्ट के बारे में भी पूछ रहे थे, तो वही मैं आपको आज की इस वीडियो में आप बताने वाला हूँ। देखिए करीबन करीब दो लाख उन्नीस हज़ार लोगों ने फॉर्म भरा हुआ है दोस्तों, लेकिन इसमें से जो एक्चुअल तैयारी वाले होते हैं वो सिर्फ पाँच हज़ार लोग हैं। आपका कंपटीशन अगर आप पढ़ाई वाले हैं तो सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार या चार हज़ार लोगों से आपका कंपटीशन है और आठ सौ चौरानवे पोस्टें हैं। तो अगर आपकी तैयारी अच्छी खासी होगी, अगर आप नॉर्मली एक बेसिक सी चीज़ें भी पढ़ते हुए जा रहे हैं तो आप अच्छा खासा स्कोर कर सकते हैं। और साथ में पढ़ने के बाद में प्रैक्टिस अटैम्प्ट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि प्रैक्टिस सेट्स लगाने से दोस्तों आपको ये पता चलता है कि आप कहाँ पर गलती कर रहे हैं, आपका क्या पोर्शन थोड़ा सा वीक रह गया है, क्या पोर्शन स्ट्रॉन्ग है, किस पोर्शन में आपको ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है।
और एग्जाम हॉल में होने वाली वो बेसिक सी गलतियां जो हम कभी-कभी प्रश्नों को जल्दीबाजी में पढ़ने की वजह से या ना पढ़ने की वजह से या प्रैक्टिस ना होने की वजह से गलत करते हैं, वो करके आ जाता है, वो चीज़ें आपकी प्रैक्टिस सेट से नेगलेटाइज हो जाती है। तो प्रैक्टिस सेट्स लगाने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से हमारी application Uttarakhand GK very easy trick download करनी है। जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेते हैं दोस्तों, तो डाउनलोड करने के बाद में आपको इस एप्लीकेशन के स्टोर वाले सेक्शन पे जाना है। आपको ये स्टोर वाला सेक्शन दिखा रहा होगा, ये सेक्शन है और यहीं पर आपको दोस्तों फ्री प्रैक्टिस टेस्ट भी मिलेंगे, पेड भी मिलेंगे। अगर आप नॉर्मली फ्री टेस्ट लगा के जाना चाहते हैं, आप देखना चाहते हैं चार या पांच टेस्ट लगा के या पांच या दस टेस्ट लगा के कि आपकी तैयारी कैसी है, तो आप यहां से लगा सकते हैं। निश्चित ही जो यूके ट्रिपल एस सी का आपका पैटर्न है उसी पैटर्न पर आधारित प्रैक्टिस टेस्ट बनाए गए हैं। अगर आप हमारे इन टेस्ट में सिक्सटी प्लस स्कोर दोस्तों कर रहे हैं तो एग्जाम हॉल में आपका सिलेक्शन निश्चित ही आप ये कह सकते हैं कि नाइन्टी परसेंट आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे, क्योंकि हमारे जो ये प्रैक्टिस टेस्ट है ये उत्तराखंड की बहुत ही बेहतरीन बुक्स से और लेवल को थोड़ा सा मॉडरेट टू हार्ड लेवल बना के जो ग्रेजुएशन लेवल के लिए चाहिए आपको वही कैपेसिटी करके बनाया गया है। अगर आप जनरल वाले हैं और साठ प्लस स्कोर अगर आप इस सीरीज में कर दे रहे हैं जो हमारा ये फिफ्टी प्रैक्टिस सेट वाले या जो भी डेमो टेस्ट हमने डाले हुए हैं, तो आप निश्चित ही एक अच्छा स्कोर एग्जाम में करके आएंगे। इस चीज़ को आप लोग अभी से नोट डाउन करके रख लीजिएगा। तो फ्री प्रैक्टिस टेस्ट मैं आपको अभी बताऊंगा थोड़ी देर में। उससे पहले दोस्तों कुछ अभ्यर्थी हमारे ये पूछ रहे थे बार बार कि सर प्रैक्टिस टेस्ट का बैच हम कहाँ पे ले सकते हैं, अभी लास्ट टाइम पे कौन सा बैच लेना चाहिए। तो दोस्तों अभी लास्ट टाइम पे अगर आप लोग बैच लेना चाहते हैं तो आप ये बैच ले सकते हैं फिफ्टी प्रैक्टिस टेस्ट का, मात्र चार सौ रुपये, आठ रुपये एक प्रैक्टिस टेस्ट है दोस्तों। यहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, यहाँ पे आपको सॉल्यूशंस भी मिल जाएगा और पचास के पचास प्रैक्टिस सेट आप यहाँ पर एक साथ आपको मिल जाएंगे। जिन लोगों ने हमारे प्रैक्टिस सेट के बैच वन, बैच टू और बैच थ्री लिए हुए हैं उनको लेने की आवश्यकता नहीं है, आप उन्हीं प्रैक्टिस टेस्ट को रिवाइज कीजिए और अपने नोट्स को रिवाइज कीजिए। लेकिन जो अभ्यर्थी नए हैं और प्रैक्टिस करना चाहते हैं या उनको प्रैक्टिस सेट्स नहीं मिल पा रहे हैं तो वो यहां से प्रैक्टिस कर सकते हैं इन पचास प्रैक्टिस सेट्स से, ठीक है। और साथ ही साथ कुछ अभ्यर्थी उत्तराखंड के लिए भी पूछ रहे थे, तो उत्तराखंड का भी दोस्तों हमारा टॉपिक वाइज प्रैक्टिस सेट का कोर्स है, वो आपको यहीं कोर्सेज में मिल जाएगा और ऐसा करके मिलेगा। देखिए ये Uttarakhand topic wise test series, यहां पर उत्तराखंड के सभी टॉपिक्स जो आपका यूके ट्रिपल एस सी का चालीस नंबर का सिलेबस है उस टॉपिक्स के ऑब्जेक्टिवली क्वेश्चंस आंसर दिए गए हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस दिए गए हैं। जैसे प्रैक्टिस टेस्ट होता है वैसे ही आप यहाँ से भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। ये तो था पेड वाले सेट्स के बारे में कि अगर आप लगाना चाहते हैं तो ये। आप फ्री वाले सेट्स के बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा। आप जैसे ही फिफ्टी वाले के अंदर पे जाएंगे तो यहाँ पे आपका एक ऑप्शन आता है फ्री कंटेंट का, देख सकते हैं फ्री कंटेंट में आपको यहाँ पे तीन सेट फ्रीली अवेलेबल हो जा रहे हैं, तीन सेट आपको यहाँ पे मिल जाएंगे दोस्तों। तो इसके बाद में आपको बैच फोर वाले में जाना है, बैच फोर में भी आपको यहाँ पे फ्री कंटेंट में जाना है, यहाँ पर आपको एक सेट मिल जाएगा, तो टोटल आपके चार सेट फ्री हो गए। इसके बाद में आपको जाना है प्रैक्टिस सेट बैच टू में, यहाँ पर भी आपको दो से तीन प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे दोस्तों। देखिए एक दो तीन प्रैक्टिस सेट है, चार तीन सात प्रैक्टिस सेट आप यहाँ से लगा सकते हैं। साथ में आप नीचे बैच वन वाला जो हमारा कोर्स है यहाँ पे भी चले जाएगा, यहाँ पे भी आपको तीन से चार प्रैक्टिस सेट्स मिल जाते हैं। तो ये देखिए तीन से चार आपको प्रैक्टिस सेट्स यहाँ पे मिल जाते हैं।
तो ज़्यादा ही मिल जाएंगे आपको। यहाँ पे देखिए चार से पाँच प्रैक्टिस सेट्स यहाँ पे आपको मिल जाएंगे, आप इनको लगा लीजिए। दस के आसपास आपके बेसिकली प्रैक्टिस सेट हो गए हैं। बाकी जो टॉपिक वाइज वाले प्रैक्टिस सेट्स अगर आपको फ्री लगाने हैं तो आप डाउन कीजिएगा, देखिए फ्री कंटेंट यहाँ पे दिखा रहे हैं, ठीक है। तो फ्री कंटेंट में आप जाइएगा, फ्री कंटेंट में जाने के बाद में आपको यहाँ पे कंटेंट दिखाएगा। देखिए यहाँ पे भी आपको बहुत सारे फ्री टेस्ट मिल जाएंगे अगर आप इनको लगाना चाहते हैं। खासकर ये ओल्ड इज गोल्ड वाली जो टेस्ट सीरीज है, इनको आप जरूर लगा के जाइए दोस्तों, क्योंकि ये सभी जो टेस्ट सीरीजेस हैं ये एग्जाम में आई हुई हैं, जो ओल्ड इज गोल्ड वाली है, ठीक है। तो आप इनको जरूर लगा के जाएं। ये फ्री टेस्टेस आपको हमारी एप्लीकेशन पे अवेलेबल हो जाएंगे। तो जो लोग भी बैच नहीं लेना चाहते हैं, मैं किसी से भी ऐसा ज़बरदस्ती नहीं कर रहा हूं दोस्तों कि आपको बैच लेना है। अगर आप लोग अच्छी खासी तैयारी में हैं तो कोई बात नहीं, प्रैक्टिस अगर आप ज़्यादा नहीं करना चाहते, कम प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो एटलीस्ट इन प्रैक्टिस सेट्स को जरूर लगा लें जो आपको फ्रीली अवेलेबल हो रही हैं, क्योंकि ये प्रैक्टिस सेट्स भी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाले हैं, क्योंकि इन्हें लगा के भी आपकी जो बेसिकली गलतियां होंगी, जो आप गलतियां कर रहे हैं, जो भी आप एरर्स कर रहे हैं, उनको नेगलेटाइज कर सकते हैं एग्जाम में और एग्जाम में एक अच्छा खासा स्कोर कर सकते हैं। तो प्रैक्टिस सेट्स जरूर लगा के जाएं, चार से पांच प्रैक्टिस सेट ही लगाएं दोस्तों, भले ही फ्री वाले लगाएं लेकिन लगा के जरूर जाएं, क्योंकि इससे आपका ही फायदा होगा। और साथ ही दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल में आपको कई सारे मॉडल पेपर्स भी मिल जाएंगे या previous year question paper solution वाली प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी। तो अगर आप वहां से उन प्लेलिस्ट को देखना चाहते हैं तो उनको भी देख सकते हैं। और एक चीज़ जरूर कहना चाहूँगा यार कि उत्तराखंड की एक चार घंटे की मैराथन क्लास है, उसको जरूर देख के जाएं। और साथ में पोस्टमार्टम क्लासेस के 92 पार्ट्स अपलोड हुए हैं इनको। और अभी मैंने हाल ही में जो घनश्याम जोशी जी की किताब से ऑब्जेक्टिव वाली चार सीरीज सीरीज बनाई हुई है, उनको भी जरूर देख लें। और अगर आपका डिटेल्स में टाइम है तो अजय रावत वाली सीरीज आप देख सकते हैं, अजय रावत की वन लाइनर फैक्ट वाली सीरीज चल रही है, ये भी आप देख सकते हैं। उत्तराखंड लगभग लगभग अगर आपने इतना भी कर लिया ना, जितना हमने आपको अपने चैनल पे कराया, अगर आपने इतना भी अच्छी तरीके से कर लिया दोस्तों, तो आप एग्जाम में थर्टी प्लस स्कोर आसानी से कर सकते हैं, आसानी से कर देंगे। अभी अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं तीन से चार वीडियो देखकर ही थर्टी प्लस स्कोर कर दूंगा, तो वो मुश्किल है, नामुमकिन है, बिना पढ़े ही स्कोर नहीं होता है दोस्तों, क्योंकि सिलेक्शन वही लोग लेते हैं जो कि मेहनत कर रहे होते हैं, पिछले एक या दो साल से कंटिन्यूटी पढ़ रहे हैं, कंटिन्यूटी प्रैक्टिस कर रहे हैं, अपना कोई भी ऐसा वीक पॉइंट नहीं छोड़ के जा रहे जो कि एग्जाम में उनको नुकसान में दिलाए, ठीक है। तो एग्जाम में कुछ भी आ सकता है, कोई भी टॉपिक इंपोर्टेंट नहीं है। कुछ लोग मुझसे बार बार पूछते हैं कि सर उत्तराखंड के लिए कौन सा टॉपिक इंपोर्टेंट है। देखिए मैं साफ साफ कहना चाहूंगा दोस्तों, आयोग बहुत माइंड गेम खेलता है। आयोग एक एग्जाम में वर्ल्ड हिस्ट्री पूछेगा, दूसरे एग्जाम में वर्ल्ड जियोग्राफी डाल देगा, तीसरे एग्जाम में फिर इंडियन डाल देगा। ऐसे ही उत्तराखंड का भी है, उत्तराखंड में एक एग्जाम में हिस्ट्री पूछेगा तो कभी ब्रिटिश पूछ लेगा, कभी आपका परमार से पूछ लेगा, कभी चंद से पूछ लेगा, अगले एग्जाम में सीधे रिवर्स करके पूछ लेगा वो आपका जिला दर्शन से, जो ताल झरने इस पे फोकस करेगा। तो कोई भी टॉपिक ऐसा नहीं है कि आपका फिक्स हो, कुछ भी एग्जाम में आ सकता है। तो आप लोग सारा सिलेबस कवर अप करके जाएं और एटलीस्ट अगर आप चीज़ों को याद नहीं कर पा रहे हैं तो बस एक सिंगल टाइम रीडिंग जरूर कर लें। अगर आप रीडिंग करके भी जा रहे हैं ना, तो जो ईजी सा या बेसिक सा क्वेश्चन आता है वो आप लोग सही कर लेंगे। और एक चीज़ दोस्तों और कहना चाहूँगा कि सरल प्रश्नों को कभी भी गलत मत करना, क्योंकि अगर आप सरल प्रश्नों को भी गलत करते हैं तो आप सिलेक्शन से दूर होते चले जाते हैं। तो जो प्रश्न <coughs> आपने पढ़े हुए हैं उनको गलत नहीं करना है।